कैसे हो दोस्तों, स्वागत है तुम्हारा monster hunter के एक और एपिसोड पे। तो यार ऑफ स्क्रीन पे मैंने दो rathian के और हंट्स किए। दो इसलिए करना पड़ा क्योंकि सर स्पाइक के लिए मेरा लक इतना अच्छा नहीं था और पहले hunt में मुझे rathian सर स्पाइक मिला नहीं। और अगर तुम्हें याद होगा कि आ, अपना जो insect glaive है उसको अपग्रेड करने के लिए दो rathian सर स्पाइक की ज़रूरत थी। पहला कलेक्ट कर लिया था, आ, दूसरा कलेक्ट करना बाकी था, तो वो मैंने अभी कर लिया है। तो उसी के साथ देख सकते हो यहाँ पर डटूरा स्टॉर्म टू पे मैं आ चुका हूँ। नीचे नाइट शेड पाउलोमो का ब्लेड है जिसकी वैसे कोई ज़रूरत नहीं है। मुझे पॉइजन बिल्ड चाहिए अभी क्योंकि मैं वही रन करना चाहता हूँ। Seven hundred forty four raw damage है, वाइट शार्पनेस है और फोर हंड्रेड फिफ्टी है इसका पॉइजन डैमेज। बहुत ही ज़बरदस्त स्टैट्स है ये। तो मैं इसको कर लेता हूँ इक्विप और निकल लेते हैं अगले एपिसोड पे। अगले एपिसोड नहीं, अगले हंट्स पे। तो यार अभी है एब्सोल्यूट पावर और स्मैशिंग क्रॉस काउंटर, राइट। तो एब्सोल्यूट पावर जो है वो रॉटन वेल पे होने वाला है, स्मैशिंग क्रॉस काउंटर जो है एल्डर्स रिसेस में होने वाला है। तो मैं सोच रहा हूँ कि एल्डर्स रिसेस वाला पहले कर लूँ क्योंकि I mean rotten well भी कर सकते हैं, लेकिन रॉटन वेल की यही दिक्कत है कि बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं पैसिव हेल्थ ड्रेनिंग होती है। लेकिन लेकिन एक चीज़ मेरे को अभी जस्ट याद आया, मेरे पास उसके लिए एक ज्वेल है जो मैं तुम्हें अभी दिखाने वाला हूँ। सेट डेकोरेशंस में जाऊँगा और हार्ड मियाउस्टर की जगह मैं यूज़ करूँगा माइज्मा ज्वेल। तो यार माइज्मा ज्वेल बेसिकली क्या करता है ना, अगर मैं इसका आ, तुमको दिखाऊं तो एफ्लूवियम रेजिस्टेंस मेरे को देता है। एफ्लूवियम वही एलिमेंट है जो रोटन वेल पे आ, तुम्हारा हेल्थ अपने आप ड्रेन करता है। तो मैं ये यूज़ करूँगा एफ्लूवियम रेजिस्टेंस वाला, और देखता हूँ माइज्मा ज्वेल लेवल वन का है कि नहीं। हाँ, देखकर तो नहीं लग रहा है, खैर कोई दिक्कत नहीं। um, कुछ और है क्या? एंटीडोट ज्वेल की ज़रूरत नहीं है। वाइटैलिटी की भी, वाइटैलिटी की मुझे लगता है थोड़ी बहुत ज़रूरत है क्योंकि जैसे कि देख सकते हो हेल्थ बूस्ट टू है अभी और वाइटैलिटी में हेल्थ बूस्ट थ्री मेरे को मिल रहा है। तो वाइटैलिटी ले लूँगा और चल लूँगा मैं एब्सोल्यूट पावर क्वेस्ट कंप्लीट करने। लेकिन चलने से पहले हमेशा की तरह सबसे पहले मैं करूँगा एक मील। मील रेडी है तो यार चलते हैं एब्सोल्यूट पावर क्वेस्ट कंप्लीट करने। होपफुली क्वेस्ट का जैसा नाम है उसी तरीके से उसके रिवॉर्ड्स भी होने चाहिए। अगर एब्सोल्यूट पावर को मैं <laughs> मार रहा हूँ तो मेरे को वेपन्स और आर्मर भी वैसे मिलने चाहिए जो कंप्लीट एब्सोल्यूट पावर हो। देखते हैं क्या रहता है। वैसे कुछ भी मिले मैं कंप्लेन कर नहीं सकता क्योंकि हर बंदे का हर एक अलग सा प्ले स्टाइल रहता है।
The new world!
टीग्रेक्स, tiger और T-Rex,
We've only explored a tiny fraction of the continent. The new world's huge. Who knows what else is out there?
Tiger और टीरेक्स का मिश्रण। तो यार देखते हैं क्या है क्या नहीं। स्लीप हर्ब मिल चुका है। टाइगर और टीरेक्स का मिश्रण। आह आ, सेबर टूथ टाइगर से तो लड़ चुके हैं जो था बैरियोथ, टीरेक्स जो था anjanath. अब टीग्रेक्स मुझे लगता है उन दोनों का कुछ तो भी मिक्सचर होगा, anjanath और बैरियोथ का। सेंट वगैरह स्काउट फ्लाइज उठा नहीं रहे, फुटप्रिंट्स मुझे मिल नहीं रहे, फिर भी ढूंढता रहूँगा, देखते हैं चीज़ें कहाँ तक लेके जाती है। मैप के ट्रिवर्सल का यही एक बहुत अच्छी चीज़ लगती है मुझे कि ओहो पहुँच गए लोकेशन पे। ओ इस इसका बॉडी स्ट्रक्चर भी देख सकते हो यार, बैरियोथ से थोड़ा सा मिलता जुलता है। ओके, बैरियोथ के साथ इन्होंने टिरानोसोरस रेक्स को मिक्स कर दिया है और पीछे आ रहे हैं रैडोवैन। कैसी ताकत है ये, रुकने का नाम नहीं ले रहा ये। और इसने वन शॉट किया उसको, इंस्टा किल। और इसने मुझे देख लिया। <laughs> यार म्यूजिक भी देख सकते हो कितना खतरनाक बज रहा है।
Tigrex is like a giant ball of raw muscle.
ये क्या था? ओके, पत्थर पेल रहा है मेरे को ये। थोड़ा पास लाऊंगा इसको कहीं पर तो भी। ओके, पैसिव डैमेज भी है। पैसिव डैमेज यानी कि एनवायरमेंटल डैमेज, बट कोई दिक्कत नहीं, मेरे पास भी पैसिव डैमेज है क्योंकि मेरे पास डटूरा स्टॉर्म है जो बेसिकली है। अरे भाई इसमें वेट भी है और इसमें एजिलिटी भी बहुत ज़्यादा है, तो एक वॉल बैंग ले सकता हूँ मैं इधर पे। नाइस। होपफुली टीग्रेस के जैसे मैंने हाथ पैर तोड़े थे, इसके भी वैसे ही तोड़ पाऊँ।
ये कहाँ से डैमेज लगा मुझे? ओके, इसके पूंछ से मेरे को ग्रीन एक्सट्रैक्ट मिल रहा है। ग्रीन एक्सट्रैक्ट का मतलब लाइफ स्टील। पहला अच्छा डैमेज। तीसरा एक्सट्रैक्ट भी मिल चुका है, नाइस। ये एनवायरनमेंट भी लड़ने के लिए इससे बहुत ही बेकार है, क्योंकि एक तो ये बहुत ज़्यादा एज है। अरे बाप रे, अरे बाप रे, नहीं, इसकी तो मैं पूंछ भी टेंडराइज कर दूंगा क्योंकि पूंछ चाहिए मुझे इसकी। ओह ओके, बढ़िया डॉज था वो, नाइस। थोड़ा डिस्टेंस लूंगा, एक और बार, एक और बार। तो देख सकते हो यार जहर का असर उसको होने लगा है। Thirty two thirty two continuous damage जा रहा है उसको। अरे बाप रे, ये नया मूव था, एंटिसिपेट नहीं किया था मैंने। कोई बात नहीं, उसको एक बार फिर से वॉल बैंक देने की कोशिश करूंगा। नाइस, बहुत सही। पंखों पे तो वार अभी नहीं करूंगा क्योंकि मुझे इसकी पूंछ सबसे पहले काटनी है। अरे यार मेरे पावर अप्स भी खत्म हो गए। अब इसको गुस्सा आ चुका है। चलो अच्छा है, इसके रोड को मैंने डॉज रोल कर दिया। कुछ ज़्यादा ही रेंज है इसका। रोल फिर से मारने वाला है क्या? नहीं, तीनों एक्सट्रैक्ट हो चुके हैं कलेक्ट। आह, वो अटैक आते हुए देखा नहीं मैंने। फिर से हेडशॉट, बहुत ही बुरा स्वाइप था वो।
हैंड शॉट पड़ा। नहीं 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 नहीं, बिल्ले हील कर जल्दी। ओके <laughs> तो टीग्रेक्स और नारगाकुगा से तो थोड़ा ज़्यादा ही ख़तरनाक है ये, आ, देख कर ही पता लग रहा है। खैर लड़ना तो है ही इससे। मेरे पास अपने एक इंसेक्ट को चार्ज करने के लिए भी कुछ है नहीं। स्टैमिना रिकवरी भी आ, जितना सोचा था उतने तेज़ी से हो नहीं रहा है, बट खैर एटलीस्ट पॉइजन अच्छा डैमेज दे रहा है। चलो यार पहली सवारी मिल गई, बढ़िया। पूंछ पे ही मारूंगा मैं, क्योंकि इसकी पूंछ काटनी है मेरे को सबसे पहले, क्योंकि देख सकते हो उसका जो बैरल रोल वाला अटैक था आ, जो वो एकदम ही घूम के करता था, अगर मैं उसकी पूंछ काट दूँ तो उसके बैरल रोल का रेंज जो है वो कम हो जाएगा। ओहो <laughs> बिल्ले ने बहुत ही सही टाइम पर इसको पैरालाइज कर दिया। तो टाइग्रेस का स्टैमिना जो है वो बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि देख सकते हो मैं कब से इसको मारे जा रहा हूँ, अभी तक वो लड़खड़ाया नहीं, कुछ भी नहीं किया। नाइस, पूंछ को टेंडराइज कर देता हूँ, पंखों को भी टेंडराइज कर देता हूँ। पावर अप्स फिर ख़त्म हो गए। ओहो टिग्रेस थक चुका है। वाह मिस हो गया, बहुत ही बुरी कोशिश। इंसेक्ट हो चुका है चार्ज, एक और बार, बढ़िया। उसका हाथ तोड़ चुका हूँ, तोड़ना बाकी है उसका पूंछ। पूंछ भी टूट चुकी, नाइस। उसके दूसरे हाथ को भी तोड़ूंगा मैं, पहले सर को भी टेंडराइज कर लेता हूँ। नाइस, ओके, इसको एक बार वॉल बैंग दे सकता हूँ क्या? नहीं, उसको गुस्सा आ चुका है, उसको गुस्सा आ चुका है। थोड़ा सा बच के रहूँगा। पकड़ लिया, टेंडराइज करूँगा मैं। नाइस, नहीं, आ पोजीशनिंग थोड़ी सी गलत हो गई, फिर से गलत पोजीशनिंग। अरे यार गया मैं, गया मैं, गया मैं, बच गया मैं। ओ, उसके हिटबॉक्स डबल डैमेज देते, तो एक बार मैं रोल कर दे रहा हूँ तो उससे काम नहीं बन रहा है, क्योंकि वो जब भागता है तब हिटबॉक्स दो बार डैमेज देता है। उसके पूरे भागने के एनिमेशन पे ही हिटबॉक्स उसके स्पॉन होते रहते हैं, जैसा कि मुझे लग रहा है। Last power up, nice. रुक ही नहीं रहा यार ये। हेडशॉट, एक और बार सवार करने की कोशिश करूंगा। सवार नहीं हो पाया मैं, क्योंकि मुझे लगा था कि वो उसी टाइम अटैक कर ही देगा। आ तो चलो यार, कुछ भी हो, पूंछ मिल चुकी है और ऐसा लग रहा है उस पर जहर का असर भी थोड़ा थोड़ा ख़त्म होने लगा है, क्योंकि उसकी स्पीड वापस से बरकरार हो चुकी है। पॉइजन बिल्ड के यही फ़ायदे होते हैं कि मॉन्स्टर धीरे धीरे स्लो होने लगता है, और जब मॉन्स्टर स्लो होता है तभी सबसे बेस्ट मौका होता है लगातार अटैक करने का। अब क्योंकि पॉइजन का insect glaive मैं बना चुका हूँ, तो मैं सोच रहा हूँ पॉइजन का longsword भी बना लूँ। अरे बहुत ही आ, मेरा इंसेक्ट बहुत ही आ, जल्दी पावर अप ख़त्म हो रहा है इसका। इंसेक्ट जल्दी से जल्दी अपग्रेड करना पड़ेगा मुझे। बढ़िया, एक और राइड मिल चुकी है अभी। अब क्योंकि राइड मिल चुकी है तो कोशिश करूँगा कि सर पे सबसे मैक्सिमम मैक्सिमम अटैक देने के लिए, ताकि पॉइजन बिल्डअप जो है और भी तेज़ हो। तो देख सकते हो इस बार मूवमेंट भी उसकी ज़्यादा है पहले के कंपैरिजन पे। वो इसलिए क्योंकि पॉइजन उसका कम हो चुका है, थोड़ा सा रेजिस्टेंस बढ़ चुका है इसका पॉइजन के लिए। तो एक बार फिर से इसको गुस्सा आ चुका है इसको। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जब जब भी उसको गुस्सा आता है उस पर पॉइजन का रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। एकदम पागलों की तरह वो मेरे पीछे पड़ा हुआ है। आ नहीं नहीं, गलत निशाना। बढ़िया, दूसरा हार्ट भी टूट चुका है इसका। insect glaive में प्रॉब्लम यही है कि पावर अप एक बार ख़त्म हो जाए तो ऐसे ज़्यादा अटैक्स है नहीं जो मैं कंटिन्यूसली दे पाऊंगा जो अच्छा डैमेज दे। लेकिन longsword में अगर हेल्म ब्रेकर के लिए पावर नहीं भी है तो भी अच्छे अटैक्स दिए जा सकते हैं। आह, यहाँ पर मच्छर भी मेरे को मार रहे हैं यार, ये तो हद हो गई। टाइग्रेस की बज चुकी है, देख देख ही सकते हो।
आ ऐसा लग रहा है काफ़ी अच्छा डैमेज दे रहा हूँ मैं इसको। और बेस्ट बात तो ये है कि जब जब मैंने इसको पॉइजन स्टैट्स दो बार अफेक्ट किया, तब तब के टाइम पे जो उसका पैसिव डैमेज था वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया था। और क्योंकि पैसिव डैमेज बढ़ा था तो वो जल्दी कमज़ोर भी हो चुका है, देख ही सकते हो यार। वुम्प वुम्प टाइग्रेक्स। <laughs> तो यार चलो नज़दीकी कैंप की तरफ चलते हैं और वहाँ से मैं लेके आऊँगा अपने लिए ट्रैप टूल्स वगैरह। और क्योंकि स्लीप हर्ब वगैरह तो है तो ट्रैंक बॉम्ब तो बन ही जाएंगे। आइटम्स, ट्रैंक बॉम्ब से कर लिए क्राफ्ट। अरे ये क्या हुआ? तो आ चुका है ट्रैप टूल और ट्रैंक बॉम्ब तो ऑलरेडी छः के छः है मेरे पास। तो चलो चलते टाइग्रेस को पकड़ने, धर दूंगा उसको यहीं पे मैं। और ऐसा क्यों लग रहा है बहुत ही पास में सो रहा है वो? अच्छा वो सो नहीं रहा, ठीक है कोई दिक्कत नहीं। आ स्कैटरनट ग्रैब कर लिया है मैंने, कोशिश करूंगा इसके एक वॉल बैंग देने की। एक, दो और ये वॉल बैंग, नाइस। फिर से पॉइजन स्टैट्स चढ़ा चुका हूँ इस पे मैं। डॉज रोल इसके रोड को और हेडशॉट, नाइस। आ मुझे लगा पूंछ काटते ही इससे थोड़ा डैमेज कम हो जाएगा। ओहो नाइस, वाइन ट्रैप पे फंस चुका है ये। <laughs> असली शिकारी की तरह अभी खेल रहा हूँ मैं अपने टारगेट को फंसा फंसा कर। चलो यार एक और सवारी मिल गई, नाइस।
<laughs> इसका सर जो है वो दीवार के अंदर क्लिप हो रहा है। खैर कोई दिक्कत नहीं, बस एक अच्छा सा फिनिशर मिल जाए। फिनिशर आ चुका है, नाइस। लगातार पॉइजन डैमेज दिए पड़ा हूँ, लेकिन इसको अभी पॉइजन का असर नहीं हो रहा है। लगता है थ्रेशोल्ड इसका कंप्लीट हो चुका है, या फिर शायद नहीं, क्योंकि थ्रेशोल्ड यूजुअली कभी कंप्लीट नहीं होता, थ्रेशोल्ड हमेशा बढ़ता रहता है। ओके, तो अभी ये एक्चुअल में लड़खड़ाने लगा है और मैं वेट करूँगा, धीरे धीरे इसके पीछे चलूँगा। अरे बाप रे, इनको देख सकते हो <laughs> कैसे एक ही साथ चल रहे थे ये लोग। ओडोगेरोन के भी फुटप्रिंट्स यहाँ पर है, देख सकते हो, ओडोगेरोन भी यहाँ पर है। इसको इग्नोर करते हुए निकलूंगा मैं। ये मास्टर रैंक ओडोगेरोन है, इसके मुंह से धुआं निकल रहा है, बहुत ही सही। मतलब चबाते चबाते इसका मुंह इतना गर्म हो चुका था कि उसके मुंह से धुआं निकलने लगा। या फिर मास्टर रैंक है तो शायद कोई नई अडेप्टेबिलिटी होगी कि इसको आ, इस माइज्मा वाले एनवायरनमेंट में सांस लेने को हेल्प करे, पता नहीं क्या है। टाइग्रेस अभी तक कमज़ोर हो नहीं हुआ। नहीं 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 नहीं, हाथ पे नहीं, आ, खत्म मैं यार। ये चीज़ मुझे बहुत अजीब लगती है इसकी। टाइग्रेस लड़खड़ाने लगा है लेकिन वो सोया नहीं जब मैं उसके वहाँ तक पहुँचा। खैर कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि लड़खड़ाने लगा है तो होपफुली मैं इसको ट्रैप कर ही सकता हूँ। तो कहाँ था मैं? हाँ, ये चीज़ कि जहाँ पर मैं एम करके मारता हूँ अपना आ, जो ग्रैपलिंग हुक है, तो वो सही जगह पर कभी कभी लगता नहीं है, कभी कभी अधेड़ जगह पर ही लग जाता है। मुझे समझ नहीं आता ऐसा क्यों होता है, बट ठीक है, गेम के रूल्स है और उसी के हिसाब से मुझे चलने पड़ेगा। तो अभी टाइग्रेक्स हो रहा है, अभी मैं इसको कैप्चर कर सकता हूँ। हमेशा की तरह एकदम अंदर घुसूंगा मैं। दो ट्रैंक बॉम्ब और एक ट्रैप टूल। तो यार थोड़ा सा डिज़ाइन के बारे में बात करते हैं टाइग्रेस का। देख ही सकते हो जो उसके पीठ पे स्ट्राइप्स है वो एकदम tiger की तरह है।
That just leaves Rakadile. Want to head back for a quick rest and a bite to eat?
उसका हेड जो है वो टीरेक्स का है, लेकिन इसके कान भी देख सकते हो बहुत ही अजीब से है, चमगादड़ की तरह। हाथ देख सकते हो बहुत ही बड़े बड़े पंजे हैं इसके।
और उसकी पूंछ जो थी वो एकदम मस्कुलर थी, बैरियोथ या फिर नार्गाकुगा की तरह कुछ क्या कहते हैं गिमिक्स नहीं थे उसमें, बिल्कुल ही मस्कुलर पूंछ थी। और टाइग्रिक्स के एक एक हिट पे बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़्यादा डैमेज पहुंच रहा था मुझे। तो इसका मतलब यह है कि टाइग्रेस जो है वो कम्प्लीटली मसल पावर पर डिपेंड करता है, उसके पास कोई एलिमेंट नहीं होता, जैसे नार्गाकुगा के पास वेनम एलिमेंट था, बैरियोथ के पास आइस एलिमेंट था, टाइग्रिक्स के पास एलिमेंट नहीं है, वो प्योरली मसल पावर पे डिपेंड करता है।
We're halfway there.
खैर चलो एक क्वेस्ट तो हो गया, आ, लेकिन दूसरे क्वेस्ट में जाने से पहले मेरा मन कर रहा है कि मैं थोड़े ऑप्शनल क्वेस्ट वगैरह कंप्लीट कर लूँ। ये वाले नहीं, हाई रैंक वाले। स्पेशल असाइनमेंट में नो रिमोर्स नो सरेंडर, जिसमें टेओस्ट्रा और लुनास्ट्रा दोनों को मारना है। नहीं भाई मैं नहीं कर रहा, वो बाद में करेंगे जब और ज़्यादा लेवल बढ़ जाए अपना। ग्रेटेस्ट जागरास अभी भी अनलॉक नहीं हुआ है, और वो शायद अनलॉक होगा जब मैं पचास लेवल के हाई रैंक पे पहुंच जाऊं। खैर उसको हटाते हैं, देखते हैं और क्या क्या है। rathalos रीमैच है, प्रिटी इन पिंक नहीं। हम्म मुझे आ, कोई तो भी ऐसा क्वेस्ट चाहिए जो आर्मरी ने दिया है। तो फिर यहाँ पर देख सकते हो आर्मरी ने दे रखा है मटेरियल्स गैदर करने के लिए, लेकिन इसका एंड रिजल्ट क्या है वो मुझे समझ नहीं आ रहा। यहाँ पर भी देख सकते हो रेड एंड ब्लू क्रू। तो यार आर्मरी के जो क्वेस्ट होते हैं वो यूजुअली कोई ना कोई नया स्पेशल आइटम देता है, जैसे कि अपने मैंटल वगैरह हो गए। तो रेड एंड ब्लू क्रू में मैं क्लिक करूंगा, दो दो rathalos से एक साथ लड़ने पड़ेंगे, आसान काम नहीं है, लेकिन अब लड़ ही रहे हैं <laughs> आ, तो इसमें कंजूसी कैसी। ओके, um, एक काम करता हूँ, ब्लू rathalos को इस बार कैप्चर करूँगा और रेड rathalos को ख़त्म ही कर दूंगा, वही बेस्ट तरीका है। तो यार निकल लेते हैं क्वेस्ट की तरफ। ब्लू rathalos और रेड rathalos दिखने में मतलब सिमिलर तो है ही, लेकिन ब्लू ब्लू rathalos के पास जो मूव सेट है वो बहुत ही अलग रहता है। पहुंच तो गया हूँ मैं, लेकिन दिक्कत यह है कि rathalos अगर रहेगा तो rathian भी रहेगी, और इस क्वेस्ट पे ब्लू rathalos भी रहेगा। तो मेरे को बस इसी चीज़ का डर है कि तीनों से एक साथ ना लड़ना पड़ जाए बस, अगर वो हुआ तो बस ख़त्म है फिर।
तो यार सबसे पहले तो मैं इस कैंप में जाऊंगा क्योंकि सबसे क्लोज़ है ये वाला कैंप rathalos के घोंसले से, और सीधे ही चल दूंगा rathalos की तरफ। होपफुली वो वहीं पर बैठा होगा, बस rathian ना होए उसके साथ। rathalos यहीं पर बैठा हुआ है, देख ही सकते हो, एकदम चिल मार रहा है। आ एक और बार वॉल बैंक, बढ़िया। सर को टेंडराइज कर दूंगा। लेकिन एक चीज़ देख ही सकते हो, मैं मील करना भूल गया हूँ, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, मैं वैसे ही मास्टर रैंक का हूँ। Dodge roll. तो वो जो आ, इसके दहाड़ते टाइम एक अलग से भी तुमको आवाज़ आई होगी, वो बेसिकली rathian को पुकारने की आवाज़ है। तुम देख ही सकते हो कितना ज़्यादा वर्ल्ड बिल्डिंग में ध्यान डाला है डेवलपर्स ने कि अगर rathalos पिट रहा है तो वो एक अलग ही वेवलेंथ का साउंड छोड़ेगा और उस साउंड से rathian उसको बचाने के लिए आएगी। तो यार ये थोड़ा एनवायरमेंटल डैमेज दे दिया मैंने उसको। rathian किधर है? अच्छा rathian इधर है। तो एनवायरमेंटल डैमेज दिया तो वहाँ से पानी निकल गया। अरे कूद क्यों नहीं पा रहा मैं? शायद ऐसे नहीं कूद सकते। और ये बढ़िया <laughs> यार एक्सपेक्टेड नहीं था मेरे को कि इतना खतरनाक मूव भी कर सकते हैं यहाँ पे। बढ़िया, हवा में ही रोल कर दिया मैंने। यार पूंछ भी काट दी मैंने इसकी काफ़ी ही जल्दी। नाइस। <laughs> कीड़ा rathalos के पीछे पड़ा था, खैर कोई दिक्कत नहीं। इसकी पूंछ हार्वेस्ट कर लेता हूँ, क्या पता कब काम आ जाए। कभी भी आ, ऐसा सोच के चलना कि भले ही मास्टर रैंक पे पहुँच गए हो, लेकिन लो रैंक और हाई रैंक को जब भी मारो तो उसकी चीज़ें लूट लो। ऐसा इसलिए क्योंकि आ, अगर मान लो कि फ्यूचर में कोई नया वेपन बनाना चाहते हो और उस वेपन को बनाने के लिए कुछ पिछले वेपन्स की रिक्वायरमेंट होना ज़रूरी है, और उन रिक्वायरमेंट्स के लिए ज़रूरत है लो रैंक के मॉन्स्टर के पार्ट्स की। फिर से कलेक्ट कर लेता हूँ मैं इनके एक्सट्रैक्ट्स।
एक और पार्ट ब्रेक मिल चुका है, बढ़िया, एक और सवारी, क्योंकि अपना डैमेज भी अच्छा खासा है insect glaive से, तो थ्रेशोल्ड भी काफ़ी जल्दी जल्दी कंप्लीट हो रहा है, इसलिए बहुत ज़्यादा ज़्यादा अपने को एयरबोर्न डैमेज मिल रहा है और उतनी जल्दी ही मैं इसके ऊपर सवार हो पा रहा हूँ। एक और पार्ट ब्रेक, नाइस, बढ़िया बढ़िया फ्लरी थी वो कॉम्बो की। फिर से एक बार, फिर से मिड एयर डॉज। आ भाग रहा है rathalos, और rathalos कमज़ोर हो चुका है, जो कि मेरे लिए अच्छी खबर है। और अंदाज़ा लगा ही सकते हो कहाँ जा रहा होगा। दो एरिया हो सकते हैं, आ, एक तो अपने घोंसले तक और एक तो उस एरिया पे जहाँ पे टोबी कडाची रहता है। लेकिन अगर मैं मार्क करूँ तो ऐसा लग रहा है कि वो rathian के पास जा रहा है। स्टैमिना कम है अभी मेरे पास। अरे शार्प नहीं करना था, स्टैमिना पीना था। आ, रेशन खा लेता हूँ मैं ताकि थोड़ा स्टैमिना बढ़ जाए, क्योंकि अभी रॉ मीट मेरे को कुक करने का मन नहीं कर रहा है। तो चलो यार चलते हैं rathalos की तरफ। एरिया वही है जो मैंने सोचा था, जहाँ पर टोबी कडाची रहता है, वहाँ पर जाके सो गया होगा। नहीं, टोबी कडाची का एरिया नहीं है, थोड़ा आगे का एरिया है। बस होपफुली rathian ना आ जाए यहाँ पे। और देख ही सकते हो rathian मंडरा रही है बस उधर पे। ओके, इसके ऊपर चढ़ना है, खैर वो भी ठीक है। गैसेस की अभी ज़रूरत नहीं है, सेंट ऑलरेडी मिल चुका है, तो यूजुअली स्काउट फ्लाइज ऊपर तक पहुंचा ही देंगे। तो ये जो नए वाले गैसेस हैं वो मुझे ऐसा लग रहा है ब्लू rathalos ऑफ कोर्स। तो सबसे पहले तो इसको मैं वॉल बैंग दूंगा। अभी मेरे को परवाह नहीं कि दूसरा rathalos आता है कि नहीं, ज़रूरत पड़ी तो दोनों को एक एक करके मारूंगा, लेकिन मारूंगा ज़रूर क्योंकि अभी खानदान का वो है। एक और पंख भी मैं कर दूंगा टेंडराइज।
ऊह, पॉइजन कर दिया इसने मेरे को। कोई बात नहीं, सवारी मिल गई है। सबसे पहले तो इसका सर फोड़ूंगा मैं। नाइस। अरे बाप रे, इतनी जल्दी। हेडशॉट, नाइस। गजाला से मेरे को नफरत है यार। सबसे पहले तो मैं एंटीडोट ले लूँगा ताकि जहर का असर एटलीस्ट कम हो जाए, क्योंकि अगर तुमको याद होगा पॉइजन वाला बेल्ट मैं आ, नहीं लाया हूँ अपने साथ। आई I mean mean, उसको तो चेंज ही कर दिया था मैंने। इसकी भी पूंछ काट दी, चलो अच्छा है। एक और सवारी चाहिए मेरे को। अरे कैसे, मैं उसके पंजों के पास था भी नहीं। बहुत ही वाहियात हिटबॉक्स है इसका। एक और सवारी प्लीज। बढ़िया बढ़िया। ये कैसे हुआ? जितना मुझे लग रहा है वो इसलिए हुआ क्योंकि आ, मैप के बाहर जा रहा था मैं और अटैक बटन दबाने पर सवारी छूट गई मेरी। नीचे आ rathalos. बढ़िया बढ़िया डॉज था वो। एक और बढ़िया डॉज। इतना मारा हवा में कि हवा से नीचे ही गिर गया वो। यही फ़ायदा है insect glaive का, जितने भी मतलब हवाई मॉन्स्टर्स है उनको एक बार में ख़त्म कर सकते हैं। एक बार में नहीं, मतलब उसको हवा में आ, नीचे गिरा सकते हैं बहुत ही आसानी से। और एक बार वो हवा से नीचे गिरे तो उनके पास ज़्यादा ताकत रहती नहीं है। विंड प्रेशर से ही मैं लड़खड़ा रहा हूँ। एक और पार्ट ब्रेक मिल चुका है और एक और सवारी मिल चुकी है। नाइस।
<laughs> खत्म भी हो गया ये। <laughs> नाइस। uh, क्योंकि rathalos जो नॉर्मल वाला था, रेड वाला, वो कमज़ोर हो चुका था। uh, और प्लान तो था कि इसको कैप्चर करूं, लेकिन गलती से इसको ख़त्म कर दिया। अब क्या करें, वायलेंस दिमाग में हो तो गलती से काफ़ी चीज़ें हो सकती है। खैर कोई दिक्कत नहीं। आ, सबसे पहले तो मैं इसकी पूंछ को लूट लूँगा। monster hunter में लूटिंग के टाइम पे या फिर हार्वेस्टिंग के टाइम पे पता नहीं प्रायोरिटी हमेशा स्लिंगर एमो को ही क्यों मिलती है, बट खैर कोई दिक्कत नहीं। तो देख सकते हो यार rathalos जो है एकदम ऊपर है, इसका मतलब वो अपने घोंसले पर है। तो मैं वही करूँगा, उसकी घोंसले पर वापस चल लूँगा। ये कैसी आवाज़ थी, ये कैसी आवाज़ थी, कुछ ज़्यादा ही डरावनी आवाज़ थी। खैर यहाँ पर देख सकते हो पंख वाले कुछ डायनासोर टाइप के जीव थे। इसको मैं कैप्चर कर लूँगा। कर लिया, नाइस। फॉरेस्ट पीट्रिक्स <laughs> जो भी नाम है इसका। आ, और अभी मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि घोंसले तक ही जाना पड़ेगा, और घोंसले में इसके साथ rathian भी बैठी हुई है, आ, जिसका मेरे को डर था। खैर कोई दिक्कत नहीं, अब लड़ना है तो लड़ना ही है यार, अब पीछे नहीं हट सकते। थोड़ा शार्पन कर लेता हूँ अपने वेपन को, शार्पन कम है। होपफुली um, बस rathian ना हो इधर पे। ओके rathian भी है, rathalos भी है, और <laughs> uh, मेरे पास लड़ने के लिए uh, इतनी हिम्मत तो है नहीं वैसे। बस यार आप बहुत भाग लिया इनसे मैं, अब मेरे को नहीं नहीं सहा जाता। अब इन दोनों से एक ही साथ लड़ूंगा मैं। बहुत उछल रहा है rathalos, हेडशॉट, नाइस। इसकी इसकी गर्लफ्रेंड के सामने ही इसको मारूंगा मैं। आग फेंकती रहे, मेरे को फर्क नहीं पड़ता। Thanks बिल्ले। बस खत्म। कुछ कर लिया तूने rathian, कर लिया, कर लिया कुछ तूने। हट।
नीचे ही ड्रॉप डाउन करता हूँ अभी, मेरे को लूटना है rathalos को। किस्मत अच्छी थी उसकी। <laughs> इसके एंड पे उसके ऊपर सवार हो गया मैं, बट ठीक है कोई दिक्कत नहीं। rathalos ख़त्म, ब्लू और रेड दोनों। अब शायद से आ, कुछ एक नया टूल मिल सके मेरे को, कुछ स्पेशलाइज्ड टूल्स नए वाले। आर्मरी के पास जाकर पूछना पड़ेगा। हाँ, सोचा था ब्लू को ट्रैप करूँ लेकिन ब्लू ट्रैप नहीं हुआ। खैर अब सोच के क्या फ़ायदा। ब्लू तो बहुत बुरी मौत मरा, उस पर सवार होके ही मैंने उसको ख़त्म किया था। रेड तो फिर भी ठीक है यार। और जितना मुझे लगता है रेड शोर से ही उठ गया होगा, आ, क्योंकि rathian चिल्ला रही थी और rathalos सोया हुआ था, तो उसके चिल्लाने से ही rathalos जग गया। तो यार चलो आर्मरी के पास चलकर देखते हैं।
Halfway there.
नेक्स्ट जो अपना क्वेस्ट है वो है स्मैशिंग क्रॉस काउंटर। एक बार आर्मरी के पास देख लेते हैं कि कुछ नया स्पेशलाइज टूल है क्या। और जैसे कि देख सकते हो red and blue crew quest, thank you so much.
Well done.
और ये है चैलेंजर मैंटल जो एजिटेटर का स्किल बढ़ाता है।
Well, let me see.
तो अभी इसके पास कुछ नया क्वेस्ट नहीं है देने के लिए, तो वो बाद में देखते हैं। सबसे पहले तो मैं जाऊंगा स्टोरी क्वेस्ट पे, और स्टोरी क्वेस्ट है a smashing cross counter. Okay, अब क्या है क्या नहीं वो देखना पड़ेगा। चलो यार ये सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं। इक्विपमेंट भी चेंज कर लूँगा मैं। आ, मेरे को चाहिए अभी longsword, longsword ही यूज़ करता हूँ इसके लिए। डेकोज में देख लेता हूँ। हेल्थ बूस्ट थ्री है मेरे पास ऑलरेडी। लास्ट वाले में अगर मेरे को हम्म वेनम ज्वेल यही यूज़ करूँगा मैं, क्योंकि मेरे पास वेनम ब्लेड है। वेनम ब्लेड तो नहीं है, पैरालिसिस ब्लेड है। खैर कोई दिक्कत नहीं। वेनम ब्लेड यूजुअली मेरे को शायद insect glaive में यूज़ करना चाहिए था, क्योंकि पॉइजन का जो बिल्डअप है वो जल्दी हो जाता। चलो इग्नोर करते हैं उसको और देखते हैं अभी कौन सा नया मॉन्स्टर आने वाला है।
If Brachydios is known for anything, it's That and a pair of guns that'll even make the chef jealous.
ब्रैकिडियोस के पास बंदूक है? हैंडलर ने कहा कि पेयर ऑफ गन्स, तो आ, क्या मतलब मतलब क्या हो सकता है उसका?
Yes!
एक मॉन्स्टर जिसके पास बंदूक है, आई I mean mean, ये समझ आता है कोई फायर ब्रीदिंग ड्रैगन हो या फिर कुछ हो, लेकिन पेयर ऑफ गन्स सुनने में अजीब लग रहा है, बट ठीक है, सह लेंगे। आ, चलते चलते हर्ब्स वगैरह कलेक्ट कर लूँगा मैं। यही है ब्रैकिडियोस के फुटप्रिंट्स जितना मेरे को लग रहा है। सही रास्ते पर है। और वो जो मल्टीपल डॉट्स दिखे थे वो पक्के से उरागान का ही होएगा, क्योंकि उरागान ही ऐसे डॉट्स वगैरह छोड़ के जाता है। उरागान अगर तुमको याद होगा जो थैनोस की तरह दिखता था। ओके, पहुंच भी गए काफ़ी जल्दी, नाइस। गन पाउडर है क्या ये? ब्रैकिडियोस नहीं, ये तो उरागान लग रहा है मेरे को, गोल्डन स्किन है इसकी। और उरागान के ऊपर कुछ तो भी ग्रीन कलर का सब्सटेंस है, क्या हो सकता है ये? ओह, नोटिस किया तुमने क्या हुआ वहाँ पे? जो ग्रीन कलर का सब्सटेंस था, कुछ तो भी स्लाइम टाइप का, वो ऑरेंज। ओके, ये है ब्रैकिडियोस। उसने पंच मारा उरागान को। उसने अपनी मुट्ठी में थूक लगाई ताकि वो मेरे को अच्छे से पंच कर सके।
That slime is extremely volatile. Touch it and it could explode.
यार ये तो ये तो पंच किए जा रहा है यार, ये तो ये तो माइक टाइसन निकला। ओके, पंच के बाद वो पूंछ से मारता है। सबसे पहले इसको करूंगा स्टन, थोड़ा स्टोन लूंगा मैं।
That slime is primed to blow. Better do something quick before he gets blown to bits.
चलो ये हो चुका है। अरे यार उसके पैरों पर मारना था मेरे को, क्योंकि उसके पैर नीचे की तरफ है और बाइपीडल है। नहीं, फिर से नहीं।
क्यों पैरों पे क्यों नहीं? Foresight combo complete. Okay slime को, हाँ स्लाइम को अगर मैं रोल करूँ तो आ पूरे टाइम पे फोरसाइट। स्लाइम को अगर मैं चार बार रोल करूँ तो वो हट जाता है, समझ गया। एक और बार, जल्दी बिल्ले। फोरसाइट नहीं लगा फिर से मेरा। आ धन्यवाद भाई, thanks बिल्ले। उसके पैरों को मैं टेंडराइज कर नहीं सकता, देख ही सकते हो। ये बड़ा अजीब सा रूल है यार गेम का। फोरसाइट, बढ़िया शॉट, लग जा। आ काफी दूर था मैं। बढ़िया हेडशॉट। ये क्या था, ये क्या था? कहीं पर भी यार रैंडमली स्पॉन स्पॉन हो गए इसके स्लाइम वगैरह, ये सही नहीं है। और ये फिर से चाट रहा है अपने हाथों को, इसका मतलब अपने स्लाइम को रिचार्ज कर रहा है ये। बस बस अब और नहीं सहा जाता, खुद को हील करूंगा। जल्दी बिल्ले, thanks. ओहो बढ़िया फोरसाइट थी, उसके स्लाइम को ही मैंने फोरसाइट। अरे फिर से नहीं यार, ये अच्छा नहीं लगता मेरे को, फालतू का पैसिव डैमेज, ये गलत था यार। वो पैसिव डैमेज वो जस्टिफाइड नहीं था। कहीं पर भी स्पॉन हो जाता है, ये नहीं कि जहाँ पर सर मारा वहीं पर स्पॉन हुआ, नहीं, दस फीट पीछे जाके स्पॉन हो रहा है उसके आ, क्या कहते हैं स्लाइम वगैरह। इसकी तो पूंछ ही काट दूंगा मैं यार। एक वॉल बैंक चाहिए बस।
इनसे दूरी रहना, स्पाइन वगैरह से। ये कैसा डैमेज का सीक्वेंस था? नहीं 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 नहीं, आ चलो अच्छा है, चलो अच्छा है, एटलीस्ट लगी एक शॉट। दोनों ही शॉट्स मैंने डॉज रोल कर लिए। ये यही यही चीज़ मेरे को सही नहीं लगती। उसने एक जगह पर मारा, स्लाइम आया चार जगहों पे। टेंडराइज, स्लिंगर थोर्न उठा लेता हूँ। स्लीपर मैक्सिमम है, अच्छी बात है। उरागान और इसके बीच में आ, मेरे को वो देखना था, क्या कहते हैं, टर्फ वॉर, कि और वो हो तो सही रहता। इधर आ, पास आ। यहाँ पर देख सकते हो ब्लास्ट वाला मेढक है, तो मैं इसको एग्रो कर दूंगा और फटेगा ये यहाँ पर। एक और ब्लास्ट मेढक यहाँ पे, ये भी फटेगा, नाइस। ओह नहीं यार, फोरसाइट लगा था वो, फोरसाइट लगा था वो, एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने। खैर इस पर सवार होने की बारी है। स्लाइडिंग अटैक दूंगा मैं इसको, लेकिन स्लाइडिंग अटैक देने का मौका ही नहीं दे रहा ये। नाइस, बढ़िया। वो चीज़ मेरे को बहुत ही ज़्यादा अनफेयर लगी वैसे इस गेम में, क्योंकि वो मार एक जगह रहा है और उसके असर चार जगह पर हो रहे हैं। बहुत ही बुरा डैमेज, thanks. आ बहुत ही सही टाइमिंग बिल्ले। लेकिन पैरों पे दिक्कत है, ये सिर्फ वाइट डैमेज ही जा रहा है। बस चढ़ जा, नाइस। पूंछ काट दी, पूंछ काट दी। <coughs> बहुत सही, अब और उछल, नाइस नाइस। अब इसका सर भी तोड़ूंगा मैं, होपफुली इसके सर के आगे जो ये बंदूक लगा हुआ है उसको मैं तोड़ सकता हूँ। बहुत पिटेगा आज ये, मैं सही बता रहा हूँ। अगर इस मॉन्स्टर के पास पैसिव डैमेज नहीं होता ना तो बहुत ही ज़्यादा आसान मॉन्स्टर है ये। लेकिन बस वही है कि बेकार की गिमिक्स है बस इसके पास। स्लाइम एक जगह मारता है, सौ जगह स्पॉन होता है। ये देखो, इसी इसी पैसिव डैमेज की बात कर रहा था मैं। Nice dodge. चलो भाग रहा है फिर से। इसकी पूंछ कलेक्ट कर लेता हूँ यार। और इसके पूंछ का डिज़ाइन देखो यार, कितना ज़्यादा खतरनाक है। तो मैं तुम्हें बता दूं, इसका पूंछ जितना मेरे को लग रहा है, आ, जिस तरीके से इसके पूंछ का डिज़ाइन है वो सबसे ज़्यादा इंस्पायर्ड हुआ है इंसेक्ट्स वगैरह से। अगर तुम ब्रैकेट या उसके पूरे डिज़ाइन को देखोगे, थोड़ा बीटल जैसा डिज़ाइन है उसका। और जितना मेरे को लग रहा है उसका हैमर की तरह पूंछ है, तो इंस्पायर्ड हुआ होगा प्रॉबेबली किससे, डायनासोर का नाम क्या था उसका मैं भूल गया, एनकाइलोसॉरस, राइट, एनकाइलोसॉरस या फिर डुडीसियोरस, ठीक है। और उनसे इंस्पायर होकर के जो पॉइंटी चीज़ें हैं वो इंसेक्ट्स वगैरह से इंस्पायर हुई होंगी। ये देखो, ये एक और चीज़, मैंने बस उसको ग्रैब किया और मेरे को पैसिव डैमेज लग गया। यार ये परिंदे भी अभी मारने लग गए। Thanks बिल्ले। Foresight combo complete, nice. क्या स्लाइम खत्म हो गया क्या इसका? सर पे, नाइस शॉट, फोरसाइट।
एक और बार हेडशॉट। ब्रैकिडियोस थक चुका है, ब्रैकिडियोस थक चुका है। एक और कॉम्बो ले आता हूँ। नाइस। अरे यार बहुत ही सरप्राइज अटैक था। सरप्राइज नहीं कहूँगा मैं, एक्सपेक्टेड ही था वो, बस वही है कि मैं रेडी नहीं था। तो यार ये देख सकते हो ब्लू rathalos भी यहाँ पर है, मास्टर रैंक का rathalos है ये। उम्मीद करता हूँ इन दोनों के बीच में टर्फ वॉर हो जाए बस। Turf war, turf war, turf war, मजे लेंगे यहाँ पर देख के। और ये मिस किया उसने, rathalos ने उठाने की कोशिश की। ओ ओ भाई साहब पटक दिया उठा के। तो ये तो पता लग रहा है कि ताकतवर कौन है इनमें से ज़्यादा। मुक्के पे मुक्का मारे पड़ा है वो rathalos को। और रैथलो rathalos का सर जो है वो स्लाइम से भरा हुआ है और उसके सर पे स्लाइम फटा। नाइस। उसके पंखों में भी देख सकते हो थोड़ा स्लाइम है। और फिर से फटा एक और बार। ओहो rathalos के पहला हमला, नाइस। आ मेरे को बीच में नहीं आना चाहिए था। समझदारी बात वाली बात वही थी कि मेरे को बीच में नहीं आना था इन दोनों की लड़ाई में। बेस्ट है, एंजॉय करो। ओहो ओहो धन्यवाद rathalos. एक और बार। अरे नहीं नहीं नहीं, इतना ज़्यादा भरोसा नहीं करना था। बाप रे, मौका रहते निकल जाओ। बहुत सही, ये डालूंगा इनके ऊपर। <laughs> नाइस भाई, कुछ ज़्यादा ही मज़ेदार मैच है ये। उसके विंड प्रेशर से ही मैं पीछे हट गया। अरे बाप रे, शार्पन कर लेता हूँ तब तक। चलो वो मेरी तरफ, अरे फिर से क्यों?
अच्छी बात है वो मेरी तरफ नहीं आ रहा है। और अंदर जाने की बात है तो मुझे नहीं लगता मेरे पास कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह। अरे क्यों बार बार बटन शार्पन पे क्यों जा रहा है? तो देख ही सकते हो यार, स्ट्रिक स्टिक स्टिक ड्रिफ्ट चल रही है। <laughs> कोल्ड ड्रिंक है मेरे पास लग रहा है, तो मैं वही करूँगा। और ये पी ली है मैंने कोल्ड ड्रिंक। इधर आ, पास आ, पास आ, पास आ कीड़े, इधर देख, इधर देख। नहीं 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 यार, पैसिव डैमेज से गया मैं। बढ़िया, एक एक और, नाइस वॉल बैंग। यार फिर से, फिर से। तो उस ब्लास्ट ब्लाइट को खत्म करने के लिए चार बार रोल करना पड़ा मेरे को। फोरसाइट, ओ बढ़िया टाइमिंग, बढ़िया टाइमिंग। सर पे मारूंगा मैं, head shot, nice. Part break मिल गया मेरे को फिर से। rathalos यहां पर भी आ गया था। तो यार ब्रैकिडियोस की म्यूजिक जो है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। Brachydios material, Azure Rathalos material. So इन इनको तो मैं कर लेता हूँ इग्नोर। चलता हूँ सबसे पहले कैंप में, क्योंकि इसको तो यार मुझे कैप्चर करना है। ट्रैक बॉम्ब्स है मेरे पास, लेकिन मेरे पास ट्रैप टूल्स नहीं है, तो सबसे पहले वही करूँगा। ट्रैप टूल्स भर लेता हूँ अपने पास। ट्रैप टूल्स है नहीं। स्नो हर्ब का पता नहीं मैं कर क्या रहा हूँ, किसी काम का है नहीं। स्नो हर्ब यूजुअली स्नो वाले वेपन्स, वेपन्स तो नहीं, स्नो वाले बुलेट्स बनाने में काम आते हैं। और uh, वो सिर्फ बुलेट सिर्फ तुम्हारे तभी काम आएगा जब तुम लॉन्ग रेंज वेपन्स वगैरह यूज़ कर रहे हो, जो मैं नहीं करता। मैं मर्दों की तरह एकदम फेस टू फेस लड़ता हूँ। ब्रैकिडियोस ऊपर ही सो रहा है, नाइस, करीब है तो ये डाल दिया मैंने शॉक ट्रैप, और नाइस।
That takes care of our mission. Let's head back and report.
बहुत ही आउटवर्ल्डली डिज़ाइन है यार इसका। बीटल का सर है, बॉडी जो है एक्सोस्केलेटन से भरी हुई है, हाथ भी देख सकते हो प्रेइंग मैंटिस जैसे हैं, खूबसूरत, बढ़िया। लूट भी देख सकते हो काफ़ी अच्छी खासी मिली है। स्लॉग बोन्स मिले हुए मेरे को, लेकिन अभी स्लॉग बोन्स की कोई ज़रूरत नहीं है। ये क्या है? फुटिंग ज्वेल, ट्रेमर रेजिस्टेंस के लिए अच्छा है, लेकिन मुझे नहीं लगता अभी ऐसा कोई मॉन्स्टर आने वाला है जो बहुत ज़्यादा ट्रेमर दे सके। I mean दे तो सकते हैं, लेकिन ट्रेमर की इतनी खास ज़रूरत नहीं पड़ती, Foresight कर सकते हैं।
Okay.
तो कमांडर कहते हैं, <clears throat> Welcome back. I'm glad you're in one piece. Thanks to the field team's effort, we have gathered enough tracks to ascertain Velkhana's whereabouts.
You've done well.
That's no small feat, thank you. The Elder's Recess, that's where we'll find it. Even by Elder standards, Velkhana is too powerful a force. Left alone, the entire New World ecosystem will be wiped out. That includes us. Our, in, our immediate goal is driving it back to the hinterlands where it belongs. For now, that's enough.
We're the ones to get it done.
Alright, time to stand and fight for our survival.
We're finally going head-to-head with Velkhana.
Velkhana के साथ head to head काफ़ी इंटरेस्टिंग फाइट होने वाली है, लेकिन <laughs> इससे पहले बाकी की चीज़ें भी कर लेते हैं।
Why the Elders' Recess?
थर्ड फीट फ्री नाइन है और इजी गोइंग फाइवर है, देखते हैं इसके पास क्या है।
Greetings.
Fiver, would you mind taking care of this delivery for me? Ancient trees fertilizer, okay नए फर्टिलाइजर की बात है। ग्रेट गिरोज का हुड चाहिए, आराम से कर सकते हैं। और देखते हैं अपने पास क्या है। ओके, एल्डर मेल्डर क्या कहती हैं?
Hey there.
I hear you have found yourself a cold, cold place. I have an idea for a pair of decorations that might prove useful to you, but I need a bit of help from the first Wyverians to craft them. Sadly, the commander won't give me permission to head into the field to find one. He says it isn't safe, and I don't doubt it.
Oh, yes.
Is there any chance I could ask you for help? I have submitted a pair of quests that should secure the area for now. They're called The Great Jagras Returns and Jura in My Way. I'll be able to make those decorations just as soon as a chat with First Wyverian, and I'll be happily, uh, and I'll happily give the results to you. <laughs> तो यार ग्रेट जगरोसी को मारने के लिए एक और क्वेस्ट आया है जो कि है मास्टर रैंक वन पे, और जूरा टूटस भी। तो यार चलते हैं अपने पुराने दोस्त के पास।
बड़ी छिपकली के पास जिसका नाम है great Jagrosi. Post new quest, I guess वो ऑप्शनल में होगा। ग्रेट जैग्रॉस रिटर्न्स और जूरा इन माई वे। तो यार चलो ग्रेट जैग्रॉस ग्रेट जैग्रॉस से मिलने फिर से चलते हैं। ग्रेट जैग्रॉस, ग्रेट जैग्रॉसी, कुछ भी बोल लो। तो यार गिरगिट तो मुझे रियल लाइफ में देखने ही वैसे ही डरावने लगते हैं, और कहने में अजीब लगेगा बट इस पूरे आ, क्या कहते हैं, पूरे monster hunter के वर्ल्ड के डिज़ाइन में सबसे ज़्यादा खौफनाक मॉन्स्टर मुझे ग्रेट जग्रॉसी ही लगता है। मुझे नहीं पता क्यों यार, बट बहुत ही आ, गंदी शक्ल है उसकी। तो यार चल लेते हैं, ग्रेट जग्रॉस यहीं से ही निकला था, यहीं से ही निकलना चाहिए उसको। ओके, जैग्रॉस इधर पे है तो वो है great Jagrosi. As usual wall bang दूंगा इसको सबसे पहले मैं, और वॉल बैंग देते ही सर पे चढ़ जाऊंगा और इसको देता रहूंगा मैं कंटिन्यूअस डैमेज। बढ़िया। <laughs> पैरालाइज हो गया, बहुत जल्दी पैरालाइज हो गया है। काफ़ी कमज़ोर होते हैं यूजुअली ग्रेट जैग्रॉस, और होने भी चाहिए। गेम के फर्स्ट मॉन्स्टर्स जो होते हैं, और फर्स्ट मॉन्स्टर कोई भी एक्सपेक्ट नहीं करता कि बहुत ज़्यादा ताकतवर हो। फिर से फोरसाइट। <laughs> खत्म है ये तो। नाइस, बढ़िया। ऊ थोड़ा सा लग गया। एक और बार, बढ़िया शॉट, फोरसाइट। <laughs> फिर से फिर से पैरालिसिस, और पैरालिसिस का मतलब समझ ही सकते हो। एक और बार कॉम्बो कंप्लीट। अच्छी बात है, इसकी इसका दहाड़ना बहुत ज़्यादा खतरनाक है नहीं। आ पूंछ पे लगी, कोई दिक्कत नहीं। आ, इसका मटेरियल उठा लेता हूँ मैं।
great jagras hard claw, तो हो सकता है कि बाद में काम आए। मैं मतलब लाइटली नहीं लूँगा इसके मटेरियल्स को क्योंकि ये great jagras है करके, क्योंकि यूजुअली ऐसा रहता है कि वेपन्स को, मतलब जो भी नए मॉन्स्टर के वेपन्स वगैरह होते हैं, जो भी हाई लेवल मॉन्स्टर के वेपन्स वगैरह होते हैं, वो डायरेक्ट क्राफ्ट यूजुअली किए नहीं जा सकते। उनके लिए ज़रूरत पड़ती है लो रैंकिंग के मॉन्स्टर को पहले आ, पहले उनके वेपन्स क्राफ्ट करने का। इसको गिरा सकता हूँ क्या इसके ऊपर? नहीं, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है वो एप्टोनॉथ को खाने के लिए लगा है। फोरसाइट, आ मिस कर दिया मैंने। Combo complete. थकना मना है जगरौसी, थके तो डैमेज मिलेगा, यही रूल है सर्वाइवल का। और यार देख सकते हो ये एप्टोनॉथ को खाने में लगा हुआ है। खाने का एनिमेशन देख रहे हो, खाने का, अरे भाई निकल लिया यार इसने। मुझे लगा वो सिर्फ सिनेमैटिक पे था, लेकिन ये तो इन गेम ही है। इसको पेट को ही मारना पड़ेगा। निकाल उसको, निकाल उसको। <laughs> बहुत सही, पेट पे हमला। मुझे ऐसा लग रहा है कि पेट अभी उसका वीक पॉइंट बन चुका है, क्योंकि डैमेज नंबर्स काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं मुझे उधर से। हजम भी कर गया ये यार, बहुत ही अजीब बात है। फिर से ख़त्म। <laughs> इस बार great jagras को भी मारने में काफ़ी टाइम लग रहा है, और great jagras कमज़ोर। नाइस। अरे हाँ, मैं क्यों सर्च कर रहा हूँ, मेरे पास तो वेट फिश फिन है। यूजुअली मैं भूल जाता हूँ कभी कभी कि आ, मेरे पास सिंगल शार्पन वाला क्या कहते हैं इक्विपमेंट है, जो कि है वेट फिश फिन। जैग्रॉस जा रहा है अपने अड्डे पे, और बेस्ट तरीका यही है कि उसको एक बार मैं वॉल बैंग मारूँ, अगर वो एग्रो ना हो तो ऑफ कोर्स।
बढ़िया, एग्रो नहीं है। <laughs> वॉल बैंग से ही ख़त्म है वो। चलो यार बढ़िया hunt था। जगरौसी से फिर से मुलाकात हुई। कर लेता हूँ मैं इसको लूट। और यार यहाँ पर नोटिस कर रहे हो जो छोटे जैगरॉस है उनको गुस्सा आ रहा है क्योंकि मैंने इनके लीडर को मार दिया। तो बहुत ही आ, बहुत ही अच्छा इमर्शन है एक इसके इकोसिस्टम पे, क्योंकि मेरे को जैसा लग रहा है ये great jagras को इसलिए फॉलो करते थे क्योंकि मुझे नहीं लगता उसने एप्टोनॉथ को पूरा ही खाया होगा, क्योंकि देख सकते थे कि उसने एप्टोनॉथ को पूरा ही निगल लिया। और मुझे ऐसा लगता है, और ये देखो यहाँ पर एप्टोनॉथ की लाश एक पड़ी हुई है, है ना यहाँ पर, और मुझे ऐसा लगता है वो निकल के अपने केव में आता होगा और एप्टोनॉथ को फिर से रिगर्जिटेट कर देता होगा और उसी से ये छोटे जैगरॉस को खाने को मिलते होंगे। तो मेरे को ये लगता है कि ये इनका इकोसिस्टम है। इकोसिस्टम नहीं मतलब क्या कहते हैं, ये उनका लाइफ साइकिल है बेसिकली। बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये चीज़। इससे फुटिंग ज्वेल, यार कितने फुटिंग ज्वेल मिलेंगे मेरे को, बहुत सारे फुटिंग ज्वेल मिल चुके हैं। चलो कोई बात नहीं, गेम जो देता है वही लेना पड़ेगा। चलो एल्डर मेल्डर के पास जाके देखते हैं Reward क्या है अपने पास।
We're finally going head-to-head with Velkhana. But why the Elder's Recess?
I only hope it proves useful.
Good luck!
You cold and focus on your work. Okay, ice resistance jewel, बहुत ही सही, बहुत सही। <laughs> Four star ice resistance jewel मिला है मुझे। इसका मतलब आइस ब्लाइट वगैरह तो चढ़ेगा नहीं मेरे को, शायद शायद वही है, बट ब्लाइट ब्लाइट रेजिस्टेंस और आइस रेजिस्टेंस अलग अलग चीज़ें हैं। खैर कोई दिक्कत नहीं, एल्डर मेल्डर का दूसरा क्वेस्ट भी कंप्लीट कर लेता हूँ। पोस्ट न्यू क्वेस्ट में जाऊँगा, optional. Grinding my Girros, Jura in my way. Hmm eastern camp, शायद यही कैंप है। सिक्स नहीं, फिफ्टीन, फिफ्टीन भी नहीं, अरे यार खैर कोई नहीं, आ, फिर से जाके चेंज कर लेंगे। जूरा टोटस के भी कुछ नए मटेरियल मिलने वाले हैं मैप मास्टर रैंक पे, जो हेल्प करेंगे कि कोई तो भी पानी वाला वेपन होगा जिसको आगे अपग्रेड कर सकते हैं। लेकिन दिक्कत यही है कि पूरे गेम में मुझे नहीं लगता दूसरा कोई और मॉन्स्टर है जो पानी फेंकता हो। हो सकते हैं पानी वाले, लेकिन मुझे सही से नहीं पता।
I guess यहाँ पर था ईस्टर्न कैंप इलेवन, जूराटोटस के इलाके से सबसे पास वाला एरिया। हाँ यही है। मील की बॉदर करूँगा नहीं मैं, क्योंकि I mean जूराटोटस है यार, कितनी बार लड़ चुके हैं इससे, अब बस जाके पेलना ही है इसको। और मुझे लगता है आ, क्योंकि पानी वाला मॉन्स्टर जूराटोटस ही अब तक मुझे दिखा है, तो अगला जो मॉन्स्टर है वो लेवासियोथ है। इसका मेरे को एक ही चीज़ लगता है कि जूराटोटस का वेपन अपग्रेड करते करते वही वेपन लेवासियोथ के वेपन्स में अपग्रेड होंगे। पियर्सिंग पॉड मिल चुका है, एक बार वॉल बैंग, नाइस। पहले ही पार्ट ब्रेक मिल चुका है मेरे को, बहुत ही अजीब बात है। खैर कोई दिक्कत नहीं, अपने लिए ही अच्छा है। पूरा शरीर ही टेंडराइज कर दूंगा इसका आज मैं। बढ़िया। पैरों को कर सकता हूँ? नहीं, पैर नहीं होंगे। एक बार बार स्लिंगर एमो उठा लेता हूँ। ओ ख़त्म, इसका एग्रो ख़त्म हो चुका है। <laughs> लेकिन कोई फ़ायदा नहीं, पिटेगा तो यही। बढ़िया शॉट था, पैरालाइज हो चुका है और स्पिरिट गेज में फुल करूंगा इससे। एक और पार्ट ब्रेक। आओ, ये मैंने आते हुए नहीं देखा। बढ़िया, थक चुका है ये। और देख सकते हो यार, पानी में लोकोमोशन की वजह से मेरा स्टैमिना काफ़ी जल्दी ख़त्म हो रहा है। एक और पार्ट ब्रेक, नाइस।
थोड़ा डिस्टेंस लूँगा मैं। और जैसा कि देख सकते हो एग्रो ख़त्म हो चुका है, वॉल बैंग कर दिया मैंने फिर से। हर वॉल बैंग में इसका एक एक पार्ट ब्रेक मिल रहा है मेरे को, जो कि बहुत अच्छी बात है। इसके पूंछ में ही सबसे ज़्यादा डैमेज जा रहा है यार, मुझे नहीं पता क्यों। शायद नहीं, शायद मैं गलत हूँ, पूंछ पे ज़्यादा डैमेज जा नहीं रहा, मैं बस सर पे जाने वाला डैमेज देख नहीं पा रहा हूँ। सर पे ही ज़्यादा डैमेज जा रहा है। चलो यार सर पे फोकस करते हैं। बढ़िया। <laughs> तो डबल स्टन मिल चुका है, वो भी रो पे। ऐसा हुआ नहीं कभी मेरे साथ। आ एक और बार देखता हूँ इसके, थक गया। ओके नाइस, टेंडराइज एक बार फिर से। इस टाइम पे मारना बेस्ट आइडिया है, लेकिन टेंडराइज के बिना मारना आ, बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज नहीं रहता। अपने को hunt तो करना है लेकिन एफिशिएंसी के साथ करना है। आ रह गया वो वाला हेल्म ब्रेकर। <laughs> लॉल, अरे यार ये इतना ज़्यादा बुली हो रहा है मेरे से। आ, भाग मत जुराटोटस। समझ ही सकते हो वो कहाँ जा रहा है, आ, अगले वाले पानी के अड्डे में। चलो पीछा करते हैं उसका। एक और बार नीचे हो जा। नाइस। अरे यार कुछ ज़्यादा ही कॉमेडी है इसका वाला मैचअप। <laughs> मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि वो सही में वहां पर स्टन हो जाएगा। हट, मैं अपने हेल्थ बार को देख भी नहीं रहा इस बार तो। मैं बस मारे पड़ा हूँ, वो मरे पड़ा है। ओ ओ बहुत ही नया मूव था वो, और पहली बार डैमेज दिया उसने मुझे।
सही टाइम पे फोरसाइट था लेकिन कंप्लीट नहीं हो पाया। पीठ पे वाइट डैमेजेस मेरे को क्यों मिल रहे हैं? मैंने टेंडराइज तो किया। ओ बैरोथ भी आ चुका है यार। <laughs> चलो बैरोथ भी आ चुका है, अब इनके बीच में टर्फ वॉर होएगा। चौदह सौ का डैमेज दिया है, अब बैरोथ भी इसको हज़ार का डैमेज देगा होपफुली, मुझे नहीं पता। पटक हज़ार पंद्रह सौ का है, कोई दिक्कत नहीं, बुरा नहीं है यार। बैरोथ का यही गुस्सा आता है मेरे को, भले ही कितना भी ताकतवर वेपन लेके चल लो, इसके सर पर मारने से इसको कोई असर ही नहीं होता है, मतलब कतई फ्लिंच नहीं होता वो। आ मुझे लगा था, आओ भाई मड में अटक गया मैं। और ये नया वाला मूव मारा मास्टर रैंक जुराटोटस ने, फिर से मड में अटक गया मैं। चलो यार ये तो बल बोलना पड़ेगा, जुराटोटस के पास काफ़ी अच्छे मूव्स आ चुके हैं मास्टर रैंक पे, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं है <laughs> तो इसको चढ़ के मारूंगा मैं। तो यार monster hunter वाइल्ड्स जो है वो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव को आने वाला है, और वहाँ पर मैं एक चीज़ की बस उम्मीद लगाए बैठा हूँ कि मॉन्स्टर के ज़्यादा से ज़्यादा पार्ट्स काट सके। फॉर एग्जांपल जैसे देख सकते हो, मैं इसका इसका ये मतलब नहीं कि एकदम सर काट के फेंक दे, आई I mean mean, वैसा हुआ तो hunt में आ, वैसे मज़ा तो आएगा, लेकिन क्या ही बता, वो इतना ज़्यादा ऑप्टिमाइज रहेगा नहीं हंटिंग टेक्निक का, है ना। सर के पार्ट्स वगैरह टूट सकते हैं, लेकिन सर कटना वो इतना सही नहीं रहेगा, क्योंकि सर कटना मतलब मरना, और कोई अगर ऐसा डिज़ाइन बनाए कि डैमेज देने के बाद सर कटने लग जाए तो hunt बहुत छोटे रहेंगे, हंट्स में मज़ा नहीं आएगा। अगर फिन्स वगैरह कट सके, जैसे कि यहाँ पर तुम देख सकते हो जो इसके फिन्स वगैरह है और टेल वगैरह है, वो कट सके तो और भी मज़ेदार रहेगा वो। लेकिन मुझे नहीं लगता ऐसा होएगा, क्योंकि I mean monster hunter इतना खतरनाक गेम है, तो जो भी डिज़ाइन डिसीजन इसके बना रहा होगा एटलीस्ट उसने कुछ सोच समझ कर ही टेल बनाया होगा। क्योंकि monster hunter राइज में भी, जो monster hunter का भी लेटेस्ट वाला गेम है, उसमें भी टेल के अलावा और कुछ ज़्यादा चीज़ें कटती नहीं है। और मैं तो यार आर्म चेयर एक्सपर्ट हूँ बस, मेरे को क्या पता ज़्यादा गेम्स के बारे में।
एक और बार स्टन नहीं, लॉल। वैसे कहने के लिए मैंने arm chair arm chair expert बोल दिया, लेकिन एकदम शुरू के स्टार्टिंग एपिसोड में ही बोला था। आ, मैं भी गेम डेवलपर हूँ, monster hunter खेलने में मुझे बहुत मज़ा आता है। एक और बार। <laughs> अरे भाई नहीं यार, ये सबसे सबसे अधेड़ मॉन्स्टर है ये। चलो यार शार्पन कर लेता हूँ मैं। आ, कोशिश करूँगा इसके ऊपर एक और राइड लेने की। आ बुरी टाइमिंग। फिर से स्टन प्लीज। आ नहीं हो पाया, खैर कोई दिक्कत नहीं। सोना मना है जुराटोटस। आ नहीं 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 नहीं, बहुत ही गलत टाइमिंग। <laughs> कंप्लीट। यार बहुत ही मज़ेदार hunt था ये, बार बार स्टन किया मैंने इसको, मज़ा आ गया आज तो। <laughs> एक्सपेक्टेड नहीं था इतना, लेकिन था खतरनाक। यूराटोटस कॉर्टेक्स मास्टर रैंक का मटेरियल है। यूराटोटस शार्ड ये भी मास्टर रैंक मटेरियल है। तो यार नए मटेरियल्स मिले यूराटोटस के, हो सकता है नए वेपन्स भी इसी के हिसाब से अनलॉक हो जाए। स्टिकी मड, इसको भी मैं कर लेता हूँ कलेक्ट। बुली हुआ बेचारा आज बहुत ज़्यादा। <laughs> दस सेकंड बचे हैं क्वेस्ट के कंप्लीट होने के लिए। और क्वेस्ट से जाने के बाद एक चीज़ देखेंगे कि आ, अपने लिए कुछ नए किनसेक्ट्स के अपग्रेड होंगे कि नहीं, क्योंकि एक किनसेक्ट किनसेक्ट ही मैं अपग्रेड कर रहा था। देखूंगा कि दूसरे किनसेक्ट को अपग्रेड करने के लिए मेरे पास मटेरियल्स है कि नहीं। यह है स्ट्रीम ज्वेल, जो कि वाटर अटैक बढ़ाता है, बुरा नहीं है, लेकिन लेवल फोर अगर मिल जाता तो और भी मज़ा आ जाता। तो यार चलते हैं एक bar uh,
We're finally going head-to-head with Velkhana. But why the Elders' Recess?
Smithy के पास।
देखते हैं इसके पास जूराटोटस का कौन सा मटेरियल रहता है। आर्मर में देखूंगा, टीग्रेस आर्मर अनलॉक हो चुका है, बहुत सही। हेलमेट में मेरे को अटैक बूस्ट दो पॉइंट्स मिल रहे हैं। चेस्ट पीस पे ईयर प्लग्स है, स्पीड ईटिंग्स आर्म्स में मिल रहे हैं, वेस्ट पे भी ईयर प्लग्स मिल रहे हैं और लेग्स में स्पीड ईटिंग मिल रहा है। तो यार ज़्यादा कुछ है नहीं, चेंज नहीं करना चाहूँगा। ब्रकीडियोस का देख लेता हूँ। एजिटेटर लेवल टू है हेलमेट पे, जो कि बहुत अच्छा स्किल है क्योंकि वो एफिनिटी बढ़ा देता है जब भी मॉन्स्टर रेज पे आ जाता है। स्टैमिना थीफ है, एजिटेटर लेवल टू है यहाँ पे, ब्लास्ट अटैक है और एजिटेटर है। I guess agitator का फुल आ, मतलब लेवल फाइव तक है यहाँ पर, देख देख ही सकते हो। ग्लाविनस का कल ही देखा था, ज़्यादा कुछ है नहीं। खैर ठीक है, ज़्यादा कुछ अपग्रेड करने को मेरे पास है नहीं यहाँ पर पे। लेकिन आ, एक और चीज़ शायद मैं भूल रहा हूँ जो मैं शायद इस क्वेस्ट पे बताना चाहता था तुमको, देख लेते हैं एक बार। तो शायद इवेंट क्वेस्ट का ही कुछ हिस्सा था। फ्लोरा फ्रॉस्ट वाइट बता चुका हूँ, डफल ड्यूटी बता बता चुका हूँ। डफल ड्यूटी में लास्ट टाइम शायद ज़्यादा फोर स्टार के अपने को क्या कहते हैं ज्वेल्स मिले नहीं। एक बार फिर से कोशिश करते हैं डफल ड्यूटी में, होपफुली इस बार कुछ अच्छी ज्वेल्स वगैरह मिल जाए। किनसेक्ट अपग्रेड करने वाला था मैं मैं ऑलमोस्ट भूल ही गया उसके बारे पे। मैनेज किनसेक्ट्स में जाऊंगा, नर्चर एक इंसेक्ट, कॉल्ड्रोन टू है, और इसके लिए मुझे लग रहा है काफ़ी सारी चीज़ें हैं अपने पास ऑलरेडी। पियर्सिंग क्लॉ की ज़रूरत पड़ी पड़ेगी यहाँ पर पे, लेकिन देखता हूँ यहाँ पर किसकी ज़रूरत पड़ेगी। पाउलोमू शेल, तो इसके लिए दो चीज़ों की ज़रूरत है और उसके लिए एक चीज़ की, और ये काफ़ी ज़्यादा आगे लेवल तक भी है। तो मैं यही करता हूँ, इसी को अपग्रेड करूँगा मैं। इसमें भी देख सकते हो काफ़ी सारी चीज़ें, और ये पैरालिसिस वाला इंसेक्ट है, ये ब्लास्ट वाला है और ये पॉइजन वाला। इस पे देखता हूँ क्या है। डस्ट इफेक्ट इसका पता नहीं है, लेकिन इसमें हीलिंग डस्ट इफेक्ट है और इसके लिए काफ़ी सारे रिसोर्सेज भी है मेरे पास, तो मैं इसी के साथ अभी के लिए जाना चाहूँगा। हॉर्नेट और इनर विंग तो ये नहीं है मेरे पास फ़िलहाल तो। नाइस। और इसका रेयरिटी है फाइव, इसका रेयरिटी है फोर। अरे यार दोनों ही फोर, <laughs> गलती कर दी मैंने। खैर कोई दिक्कत नहीं, आ, देखेंगे और क्या क्या किनसेक्ट्स है। तो किनसेक्ट्स को जाने देते फ़िलहाल। फ़िलहाल चलते डफल ड्यूटी के लिए।
क्यों क्यों मैं यहाँ पर क्यों हूँ? मुझे जाना था शिपरेक कैंप में। यार ये बहुत ही आ, बुरा मैकेनिज्म लगता है मेरे को monster hunter का कि कभी भी आ, क्या कहते हैं ना, जब भी माइनिंग आउटकोर पाते हैं ना तब रैंडमली कहीं पर भी प्लेयर को ड्रॉप कर दिया जाता है, जो कि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो कर लिया है मैंने अपना आ, क्या कहते हैं नेट इक्विप, और कोशिश करेंगे इस बार कि सारे पेंगुइन्स को यहीं पर पकड़ सकें। तो यार पहला पकड़ा गया है, दूसरा भी पकड़ा गया है, इनको आने दो। तीन पकड़े गए, एक और पकड़ा गया, एक और भी पकड़ा गया। अब बस लास्ट वाला बचता है। खैर कोई दिक्कत नहीं, फिर से वहीं पर जाके पकड़ लेंगे सेंट्रल कैंप सेवन पे। वैसे मिलने तो चाहिए यार अच्छे ज्वेल्स, लास्ट टाइम मिले नहीं थे, लेकिन बस आ, वही है कि रैंडम नंबर गॉड पे डिपेंड करता है ये। इनको भी पकड़ लिया, और देख सकते हो एक एक्स्ट्रा पैलिको है यहाँ पर पे, और कबीले वालों वाला इशारा कर रहा है अपना पैलिको। <laughs> नाइस। ओके तो यहाँ पर देख सकते हो यार नॉकआउट ज्वेल डबल लेवल मिला है, ठीक है, लेकिन heavy artillery jewel fourth level और सैटिएटेड अटैक ज्वेल मिला है लेवल फोर। रेयरिटी नाइन वाले ज्वेल्स है दोनों के दोनों, बहुत ही अच्छी बात है। तो इस बार अपने को कुछ अच्छे ज्वेल्स मिले, और यही क्वेस्ट अगर मैं बार बार फार्म करूँ तो मेरे को और भी अच्छे ज्वेल्स मिलते रहेंगे। तो अगर तुम्हें भी अच्छे ज्वेल्स फार्म करने हैं तो ये वाला क्वेस्ट सबसे बेस्ट है।
We're finally going head-to-head with Velkhana. But why the Elder's Recess?
तो यार नेक्स्ट अभी वेलकाना से लड़ना है, लेकिन वेलकाना से आज नहीं मैं लड़ूंगा, उसके लिए करना पड़ेगा तुमको नेक्स्ट एपिसोड का वेट। और वेलकाना से जब भी वेलकाना से लड़ने का एपिसोड जब भी मैं अपलोड करूंगा मैं प्रीमियर पे डाल दूंगा, ताकि iceborne का जो मेन वाइवर्न है, जो कि है iceborne वाइवर्न, जो कि है वेलकाना, उसकी फाइट तुम मिस ना करो। तो ठीक है यार, इसी के साथ मैं एपिसोड एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ तुमको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक करो, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करो, कोई दिक्कत नहीं। चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में बताओ कि आज का ग्राइंड तुमको कैसा लगा। <laughs> माइक टाइसन यानी कि ब्रैकेडियोस और जो दूसरा था टाइग्रेस, वो मॉन्स्टर तुमको कैसा लगे।
डेकोरेशन फार्म करने का तरीका तुमको कैसा लगा। और इसी के साथ मैं आज का एपिसोड यहीं ख़त्म करता हूँ। मिलता हूँ तुमको अगले एपिसोड पे। अलविदा।